नमस्कार आप देख रहे हैं JJN News आपके साथ मैं हूं निशा नीम करोली बाबा की ख्याती ना केवल देश बलकी विदेशों तक फैली हुई है नीम करोली बाबा में कई चमतकारिक और आध्यात्मिक शक्तिया थी बाबा के अनुआई उन्हें हनवान जी का अवतार मानते थे इससे पहले हमने आपको नीम करोली बाबा के जीवन से जुड़े कई रोचक पहलूओ के बारे में जानकारी दी थी साथ ही हमने आपको बताया था कि बाबा की चमतकारों और उनके खास सिश्यों के बारे में आज हम आपको बताएंगे कैसे नीम करोली बाबा अकसर अपने भक्तों की मदद करने उनके घर पहुंच जाया करते थे आपको बतादे कि एक कहानी महराज नीम करोली की महासमाधी के बात की है इसके बारे में उनके एक भक्त मुकुंदा बताते हैं कि वो अपने घर के बाहर पौधों में पानी दे रहे थे तबी श्वेत वस्तर धारन किये जोला लटकाए और पुस्तक हात में लिए एक व्यक्ती उनके पास आकर खड़ा हो गया उस व्यक्ती ने इशारे से उन्हें बुलाया उन्होंने सोचा कि चंदा मांगने वाला है और कुछ पैसे दे कर उसे टालना चाहा लेकिन वो बोला कि मुझे पैसे नहीं पीने के लिए पानी चाहिए बता दे कि मुकंदा ने उसे कुर्सी पर बठाया और उस व्यक्ती के बारे में अपनी पत्नी को बताया इसके बाद उनकी पत्नी उस व्यक्ती के लिए पानी और प्रशाद लेकर आई पानी पीकर वो व्यक्ति कहने लगा कि मैं शृड़ी से आया हूँ, आप लोग भी वहाँ आएं, आपके सभी मनुरत पूरे होंगे मुकुंदा की पत्नी ने कहा कि बाबा हम लोग तहले से दिक्षित हैं और हमें अपने गुरू के अलावा किसी से अप्वेक्षा नहीं है हमारे गुरू नीम करोली महराज हैं, तब वो व्यक्ति बोला, ये तो बड़ी अच्छी बात है, गुरू भक्ति से इंसान को सब कुछ प्राप्त हो जाता है वो फिर बोला, तुम्हारे तीन बेटे हैं, उनमें से दो तो ठीक हैं, पर एक थोड़ा चंचल है तुम्हारा एक और भी बेटा है, जो दूर से ही तुम्हारी सेवा करता है उस वक्त चौथे बेटे के नाम पर मुकंदा का पूरा ध्यान अपने भतीजे रब्बु की तरफ किया वो व्यक्ती बोला, तुम अपने तीसरे बेटे से कह देना, अपरेल में उसे नया काम मिल जाएगा लेकिन उसे समझा देना, सांजे में कोई काम ना करे तब मुकंदा की पत्नी को लगा कि वो अपनी बातों से उन्हें लुभा रहा है पत्नी ने उसके जोले में जाते हुए कुछ फल और 11 रुपे डाल दिये जाते हुए इस वेक्ती ने शिर्डी आने का निमंतरन दिया अपना नाम जगनात बताते हुए कहा कि शिर्डी आने पर तुम मेरा नाम ले लेना सब इंतजाम हो जाएगा इसके बाद वो वहाँ से चला गया लेकिन उसकी बाते मुकुंदा और उसकी पत्नी के दिमाग में चलती रही कि तुम्हारा एक और बेटा है जो दूर से ही तुम्हारी सेवा खड़ता है तब ही उनकी पत्नी को याद आया कि एक बार निंकरोली बाबा ने उससे कहा था कि तेरे तीन बेटे तो थे ही एक मैं भी हो गया वो लोग दोड़कर बाहर गए लेकिन वो व्यक्ति कहीं भी दिखाई नहीं दिया महज दो मिनट में वो गाइप हो गया मुकंदा और उनकी पत्नी को एहसास हो गया कि वो व्यक्ति कोई और नहीं बलकि बाबा नींकरोली ही थे बाबा के कहे अनुसार अप्रेल में उनके बेटे को काम भी मिल गया तो ये थी बाबा नींकरोली से जुड़ी कहानी की बाबा कैसे अलाग अलाग ग्रूपों में भक्तों के पास पहुँच कर उनका कल्यान क्या करते थे नींकरोली बाबा से जुड़ी कहानी आपको कैसी लगी हमें कमेंट कर जरू बताएं साथ ही उत्राखन से जुड़ी तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहें जे जैन न्यूस नमस्का